मुख्य मंत्री विश्णु देव साय के कुशल नित्रितों में भाजपा ने प्रदेश की 11 में से 10 सीटों पर शांदार जीत हासिल की कोरबा सीट में मामुली अंतर से हुई हार को छोड़ दे तो बस्तर से लेकर सरगुजा तक भाजपा का परचम लहराया और 5 साल बाद बस्तर की सीट फिर से भाजपा के कबजे में आई बस्तर संभाग के बस्तर और कांकेर में हुई जीत विश्णु देव साय के सुशासन ही नहीं बलकि नकसलवाद के विरुद्धू उनके महा अभियान पर भी मुहर लगाती है जनता का संदेश भी असपश्ट है कि वो इस लड़ाई में साय सरकार के साथ है यही कारण है कि विधानसभा चुनाओ के तरजपर लोकसभा चुनाओ में भी यहां केमत दाताओं ने भाजपा पर अपना पूरा भरोसा दताया और दोनों सीटे भाजपा की जोली में डाली 36 गज़ में भाजपा सरकार बनते ही मुख्यमंत्री विष्णु देव साय ने बस्तरवे नकसलवात के उनमुलन पर लगातार रूची दिखाई जिसका परिनाम है कि पिछले पाच महीनों में लगभग 120 नकसली मारे गए 400 से ज्यादा नकसलियों ने सरेंडर किया और लगभग 200 नकसलियों की गरफतारी हुई नकसलियों के खिलाफ इस कारवाई से बस्तर की जनता का सरकार के प्रती गहर अविस्वास बढ़ा और यहां भाजपा की जीत पर उसकी मुहर लगी है